हेलो फ्रेंड्स, आज यहाँ पर हम बात करने वाले हैं UPSC CAPF assistant commandant का जो एग्ज़ाम होने वाला है अगस्त में, उसके बारे में यहाँ पर हम बात करेंगे, जिसमें पेपर वन को हम डिटेल में देखेंगे और उसके क्वेश्चन आंसर्स को सॉल्व करेंगे। तो यहाँ पर अगर आपने एग्ज़ाम पेपर एग्ज़ाम एप्लीकेशन जो है वो फिल किया है तो आप जो है वो इसको वीडियो को पूरा ज़रूर देखिएगा। इसमें यहाँ पर आपके दो पेपर होते हैं, जिसमें पेपर वन जो है वो आपके होता है टू फिफ्टी मार्क्स का, जिसमें आपके मैथ्स, रीजनिंग, साइंस, इसके अलावा यहाँ पर जो है वो आपके जीके, जिसमें यहाँ पर आपके हिस्ट्री है, ज्योग्राफी है, इकोनॉमिक्स है, जैसे सब्जेक्ट जो है वो कवर होते हैं। साथ में करंट अफेयर्स के भी जो है वो अच्छे खासे क्वेश्चन आ जाते हैं। तो यहाँ पर आपके 125 क्वेश्चन आते हैं पेपर वन में, जिसमें आपके पेपर होता है 250 मार्क्स का। सेकंड पेपर की बात करें तो ये होता है आपके ऐसे एंड कॉम्प्रिहेंशन के ओवर, यानी कि इसमें यहाँ पर आपको जो है वो ऐसे के ऊपर जो है वो टॉपिक्स लिखने होते हैं, यानी कि आपको छः टॉपिक दिए हुए होते हैं, जिसमें से आपको चार टॉपिक करने होते हैं। इसके अलावा आर्ग्यूमेंट राइटिंग और रिपोर्ट राइटिंग ये भी आते हैं। इसके अलावा यहाँ पर बात करें तो कॉम्प्रिहेंशन, यानी कि आपको एक पैराग्राफ दिया हुआ होता है जिसका वन थर्ड पार्ट आपको लिखना होता है, और साथ में यहाँ पर एक और पैराग्राफ होता है जिसमें से आपको क्वेश्चन आंसर्स पूछे जाते हैं जिसको आपको बताना होता है, और साथ में यहाँ पर लास्ट में ग्रामर का पार्ट आता है इंग्लिश का, जो कि आपको करना होता है। और ये जो सेकंड पेपर है ये आपके टोटल होता है टू हंड्रेड मार्क्स का। टू फिफ्टी मार्क्स का जो पेपर है ये आपके क्वालिफाइंग पेपर होता है, और इसके बाद अगर आप सेकेंड पेपर भी क्लियर कर लेते हैं तो आप जो है वो यहाँ पर पर्सनैलिटी टेस्ट और साथ में यहाँ पर जो आपके रनिंग वगैरह होती है, यानी कि फिजिकल टेस्ट होता है, उसके लिए आप सेलेक्ट हो जाते हैं। मतलब पहले फिजिकल टेस्ट होता है, उसके बाद पर्सनैलिटी टेस्ट होता है, मतलब इंटरव्यू होता है, और उसके बाद फाइनल प्रोसीजर कंप्लीट होने के बाद सिलेक्शन हो जाता है। तो यहाँ पर हम ये जो है वो पेपर देख लेते हैं, जैसे यहाँ पर आपको जो है वो काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। जैसे कि यहाँ पर आप देख रहे हैं, इसमें पहला पार्ट आता है हिंदी में, उसके बाद जो है वो यही जो पार्ट है वो इंग्लिश में भी, यानी कि यही क्वेश्चन आंसर्स आपको इंग्लिश में भी पूछे जाएंगे। तो यहाँ पर मैं हिंदी मीडियम का पेपर पढ़ के जो है वो आपको क्वेश्चन आंसर समझा दूंगा, जिससे यहाँ पर आपको हेल्प मिलेगी काफ़ी। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है यहाँ पे, तो मैं यहाँ पर जो है वो कोशिश करूँगा कि अगर क्वेश्चन जो है वो छोटा हो तो पढ़ लूँगा, लेकिन अगर आप बड़ा बड़ा क्वेश्चन है तो मैं यहाँ पर रीड नहीं करूँगा, आप उसको जो है वीडियो को पॉज करके रीड कर लीजिएगा। जैसे कि फर्स्ट क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से कौन सा पहली दस धनपूर्ण संख्याओं के घनों के योगफल और पहली दस धनपूर्ण संख्याओं के वर्गों के योगफल का अंतर है। तो यहाँ पर मैं डायरेक्टली आंसर बता रहा हूँ, आप इसको जो है वो खुद से सॉल्व करने की ट्राई कीजिएगा। तो फर्स्ट का आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी दो हज़ार छः सौ चालीस। इसके अलावा यहाँ पर मैं बात बत, ये बता देता हूँ कि मैथमेटिक्स के जो क्वेश्चन है उसके लिए सेपरेटली मैं वीडियो जो है वो विद सॉल्यूशन बना के डाल दूंगा, जिससे आपको हेल्प मिल जाएगी। सेकंड क्वेश्चन यहाँ पर आप जो है वो रीड कर पा रहे होंगे, इसमें यहाँ पर जो है वो इसका आंसर हो जाएगा, यानी कि सेकंड क्वेश्चन का आंसर हो जाएगा नाइनटीन परसेंट, उन्नीस परसेंट जो है वो इसका आंसर होगा। थर्ड क्वेश्चन इसमें दिया है, लोहे से बनी किसी ठोस गोलीय गेंद को पिघला कर दो नई गेंदें बनाई जाती हैं जिनके व्यास एक अनुपात दो के अनुपात में हैं। छोटी नई गेंद के आयतन का मूल गेंद के आयतन से अनुपात क्या है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी एक अनुपात नौ जो है वो इसमें आंसर होगा।
थर्ड क्वेश्चन का। नेक्स्ट आता है question number four. Question number four में यहाँ पर जो है वो आप क्वेश्चन देख पा रहे हैं, वीडियो को पॉज करके आप रीड कर सकते हैं। इसमें यहाँ पर आंसर हो जाएगा टेन पॉइंट फाइव परसेंट इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है question number five. Question number five है, किसी धावक की औसत चाल प्रति घंटे पच्चीस परसेंट कम होती है यदि वह पहले घंटे में सोलह किलोमीटर दौड़ता है और वह तीन घंटे दौड़ता है तो समग्र औसत चाल क्या है? तो इसमें यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी बारह पॉइंट तीन तीन किलोमीटर प्रति घंटे यहाँ पर जो है वो इसका राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सिक्स, द्रोणी यानी कि ट्रफ और कटक यानी कि रिज क्या है? तो इसमें यहाँ पर राइट आंसर होगा ऑप्शन ए क्रमशः निम्न दाब का दीर्घ क्षेत्र और उच्च दाब का दीर्घ क्षेत्र इसका राइट आंसर है। आगे देखते हैं, यहाँ पर मैं जैसा कि मैंने बताया था उसके बाद यहाँ पर आपको इंग्लिश में क्वेश्चन आंसर्स जो है वो पूछे गए हैं, तो यहाँ पे आप इसको जो है वो देख सकते हैं। चाहे तो वीडियो पॉज करके भी यहाँ पर जो है वो आप इसको नोट कर सकते हैं, जिससे आपको काफ़ी हेल्प मिल जाएगी। फिर है seventh question, question number seven है, वन का वह परिसीमा स्तर कौन सा है जिस पर ऊर्जा विनिमय होता है और कुछ आतपन यानी कि इंसोलेशन का सीधे अंतरिक्ष में प्रतिगमन हो जाता है? तो क्वेश्चन नंबर सेवन में राइट आंसर है ऑप्शन सी वन बितान यानी कि forest canopy. Question number eight, वे जीव क्या कहलाते हैं जो उच्च लवण सांद्रता आवास में रहना पसंद करते हैं? तो क्वेश्चन नंबर एट का राइट आंसर है ऑप्शन सी हेलोफाइल जो है वो इनको कहा जाता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर नाइन, निम्नलिखित में से कौन सा प्रचला प्रचालन तंत्र ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है? तो इसमें राइट आंसर है option D M S Excel जो है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा, ये जो है वो ऑपरेटिंग सिस्टम नहीं है। क्वेश्चन नंबर टेन, संदेश चारों प्रोटोकॉल में कौन सा T C P I P model का अनुप्रयोग स्तर नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर टेन में राइट आंसर हो जाएगा I P, option D इसमें राइट आंसर होगा। Question number eleven, question number eleven को यहाँ पर आप रीड कर सकते हैं, तो इसका राइट आंसर है ऑप्शन बी ट्रांजिस्टर जो है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, निम्नलिखित में से कौन सा संयोजन क्रमशः प्रोकैरियोटिक और यूकैरियोटिक में आनुवंशिक द्रव्य को सही निरूपित करता है? तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर हो जाएगा न्यू न्यूक्लियोइड और क्रोमेटिन, ये इसमें राइट आंसर है। उसके बाद यहाँ पर जैसे कि मैंने बताया इंग्लिश में आपको यहाँ पे दिया हुआ है। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टीन, लयन का है यानी कि लाइसोसोम पाचक एंजाइम से भरी कोशिका की थैलियाँ इन पाचक एंजाइमों को निम्नलिखित में से किसके द्वारा संश्लेषित किया जाता है? तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर थर्टीन का जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन सी रुक्ष अंतर्द्रव्यी जालिका यानी कि रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम जो है वो इसका राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर फोर्टीन, इसमें यहाँ पर जो है वो हमें बताना है कौन सा पादप के विभज्योतक यानी कि मेरिस्टेम की कोशिकाओं को सर्वोत्तम रूप से निरूपित करता है। तो इसमें यानी कि क्वेश्चन नंबर फोर्टीन में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए सघन कोशिका द्रव्य, पतली कोशिका भित्ति, बृहद केंद्रक और रसधानियों का अभाव यानी कि dense cytoplasm, thin cell wall, large nuclei and absence of vacuoles.
क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन, निम्नलिखित प्राणियों में से किसमें चार कक्ष युक्त हृदय होता है, यानी कि फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है? तो फोर्टीन में, सॉरी फिफ्टीन में राइट आंसर है ऑप्शन डी मगर, यानी कि क्रोकोडाइल में जो है वो फोर चैम्बर्ड हार्ट होता है। Question number sixteen, question number sixteen है यहाँ पर जो है वो आप देख सकते हैं, इसको रीड कर सकते हैं। तो सिक्सटीन में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन डी अंतर्जीनी, यानी कि इंट्राजेनिक राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर सेवनटीन, आवश्यकताओं के अनुरूप यहाँ पर मतलब क्वेश्चन आप रीड कर सकते हैं, इसमें यहाँ पर इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी मैग्नीशियम। फिर है question number eighteen, question number eighteen में यहाँ पे राइट आंसर है ऑप्शन ए कायिक प्रवर्धन, यानी कि वेजिटेटिव प्रोपेगेशन जो है वो इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट यहाँ पर जो है वो हिंदी, वो इंग्लिश का पार्ट जो है वो आपको यहाँ पे दिया हुआ है, इसको आप जो है वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं या फिर आप जो है वो नोट करके इसके आंसर देख सकते हैं, जैसे कि हिंदी में मैंने बता दिए हैं। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर नाइनटीन, पोषवाह यानी कि फ्लोएम ऊतक मुख्यतः किसके परिवहन के लिए उत्तरदायी है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी खाद्य यानी कि फूड के परिवहन के लिए उत्तरदायी होता है phloem. Question number twenty, question number twenty में यहाँ पर है दो वस्तुओं एक्स और वाई का द्रव्यमान समान है तथा दोनों क्रमशः यू एवं थ्री यू की चाल से गतिमान है, इनकी गतिज ऊर्जा के एक्स और के वाई किस प्रकार संबंधित है? तो क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी में जो राइट आंसर है ये है हमारे पास option C nine K X is equal to K Y जो है वो राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी वन, निम्नलिखित में ऐसे कौन सा दाब का मात्रक नहीं है? तो दाब का मात्रक जो नहीं है वो है ऑप्शन सी जूल प्रति मीटर स्क्वायर जो है वो यहाँ पर इसका मात्रक नहीं होता है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी टू, निम्नलिखित में से किस पदार्थ का प्रयोग उत्तल लेंस बनाने के लिए नहीं किया जाता है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए एल्यूमिनियम का उपयोग उत्तल लेंस बनाने के लिए नहीं किया जाता है। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी थ्री, आकाश के नीले रंग के लिए कौन सी प्रकाशीय घटना उत्तरदायी है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी प्रकीर्णन यानी कि स्केटरिंग जो है वो इसमें राइट आंसर है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फोर, यांत्रिक ऊर्जा और को वैद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए प्रयोग किए जाने वाले वैद्युत यंत्र को क्या कहते हैं? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन डी जनित्र यानी कि जनरेटर को जो है वो यहाँ पर यूज़ किया जाता है यांत्रिक ऊर्जा से विद्युत ऊर्जा में परिवर्तित करने के लिए। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी फाइव, किसी अवतल लेंस की फोकस दूरी का परिमाण दो मीटर है, लेंस की क्षमता क्या होगी? तो इसमें यहाँ पर ट्वेंटी फाइव में जो राइट आंसर है ये है हमारे पास option B minus zero point five dioptre. फिर यहाँ पर जो है वो आपके इंग्लिश में यहाँ पर क्वेश्चन है जिसको आप स्क्रीनशॉट ले सकते हैं।
नेक्स्ट है question number twenty six. Question number twenty six में पूछा जा रहा है लघुपतन के दौरान विद्युत परिपथ में धारा कितनी हो जाती है? तो यहाँ पर जो है वो आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, तेज़ी से बढ़ जाती है। तभी यहाँ पर जो है वो कह सकते हैं कि शॉर्ट सर्किट होगा जब वो बढ़ जाएगी, यानी कि इलेक्ट्रिक सर्किट का में जो करंट है वो बढ़ जाएगा। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी सेवन, यदि किसी गतिमान वस्तु का रैखिक संवेग दो गुना परिवर्तित हो जाए तो उसकी गतिज ऊर्जा कितने गुणक से बदलेगी? तो ट्वेंटी सेवन में राइट आंसर है ऑप्शन बी चार। क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी एट, निम्नलिखित में से कौन सा ऑक्साइड अम्ल और क्षारक दोनों के साथ अभिक्रिया करता है? तो इसमें ट्वेंटी एट में जो राइट आंसर हो जाएगा ये है ऑप्शन ए एल्यूमिनियम ऑक्साइड अम्ल और क्षारक दोनों से अभिक्रिया करता है, इसीलिए इनको एम्फोटेरिक ऑक्साइड भी बोला जाता है। नेक्स्ट आता है question number twenty nine. Question number twenty nine है, जब खाने का सोडा मिलाया जाता है तो निम्नलिखित में से किसके कारण ब्रेड नरम और मुलायम तथा स्पंजी हो जाता है? तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर है, N A H C O three जो है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। जिस सॉरी यहाँ पर जो है वो N A C O three जो है वो यहाँ पर एक जरिया है, लेकिन यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा option C C O two. यहाँ पर कार्बन डाइऑक्साइड की वजह से जो है ब्रेड नरम और मुलायम हो जाता है और स्पॉन्जी हो जाता है। क्वेश्चन नंबर थर्टी, पिता और बड़े बेटे की औसत आयु पैंतीस वर्ष है, पिता और छोटे बेटे की औसत आयु बत्तीस वर्ष है तथा दोनों बेटों की औसत आयु सत्रह वर्ष है। पिता और उनके दोनों बेटों की औसत आयु क्या होगी? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी अट्ठाईस वर्ष जो है वो इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी वन, कोई संख्या आपने एक तिहाई से एक सौ चौबीस अधिक है, वह संख्या क्या है? तो क्वेश्चन नंबर थर्टी वन में जो राइट आंसर होगा ये हो जाएगा ऑप्शन डी वन एटी सिक्स इसमें राइट आंसर होगा। फिर यहाँ पर जो है वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं फिर से। नेक्स्ट है question number thirty two. Question number thirty two में यहाँ पर आप क्वेश्चन रीड कर ही पा रहे होंगे, तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन सी, मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है ये। फिर आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी थ्री, यहाँ पर जो है वो आप इसमें भी क्वेश्चन जो है आप रीड कर सकते हैं, आंसर मैं आपको बता देता हूँ। तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी थर्टी डेज यानी कि तीस दिन। यहाँ पर जो है वो मेनली क्वेश्चन जो है वो आप अगर इसको सॉल्व करें खुद से और उसके बाद यहाँ पर जो मैं आंसर बता रहा हूँ उसको नोट कर लें तो ज़्यादा अच्छा रहेगा, इससे आपकी प्रैक्टिस भी ज़्यादा अच्छे से हो जाएगी। आगे देखते हैं क्वेश्चन नंबर थर्टी फोर, ये यहाँ पर जो है वो आपको क्वेश्चन दिया हुआ है, रीड कर सकते हैं। तो थर्टी फोर में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी ट्वेंटी। फिर आता है क्वेश्चन नंबर थर्टी फाइव, सुहागा बोरेक्स किससे तैयार किया जाता है? तो थर्टी फाइव में जो राइट आंसर होगा ये होगा option D sodium bicarbonate, sorry sodium carbonate से जो है वो इसको तैयार किया जाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर थर्टी सिक्स, सिनबार किसका अयस्क है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए पारा यानी कि मरकरी का अयस्क है सिनबार। क्वेश्चन नंबर थर्टी सेवन, श्वेत स्वर्ण यानी कि वाइट गोल्ड किसका मिश्र धातु है? तो थर्टी सेवन में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए स्वर्ण निकेल और पैलेडियम, गोल्ड निकेल और पैलेडियम का जो है वो मिक्सचर होता है वाइट गोल्ड।
नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट। यहाँ पर पहले आप जो है इसको स्क्रीनशॉट ले सकते हैं, मतलब क्वेश्चन जो है वो इसके आंसर जो है वो आप हिंदी मीडियम के अकॉर्डिंग जो है मैंने आपको आंसर बताए हैं उसको नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर थर्टी एट है, एल्कीन का हाइड्रोजनीकरण किसकी उपस्थिति में किया जाता है? तो थर्टी एट में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, निकेल की उपस्थिति में किया जाता है। Question number thirty nine, calcium oxide जल के साथ अभिक्रिया कर बोझा चूना उत्पन्न करता है, यह किसका उदाहरण है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन ए, संयोजन अभिक्रिया यानी कि कॉम्बिनेशन रिएक्शन का ये एग्जाम्पल है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी, हाइड्रोजन परमाणु की त्रिज्या कितनी है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा थर्टी सेवन पिकोमीटर जो है वो इसकी त्रिज्या होती है। क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन, पाँच लोगों का एक समूह है जिसमें एक दंपति शामिल है। यदि पति पत्नी को एक दूसरे के अगल बगल बैठाया जाना हो तो इन पाँच लोगों को पाँच कुर्सियों वाली एक पंक्ति में कितने तरीकों से बैठाया जा सकता है? तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी वन में जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन बी, अड़तालीस तरीकों से जो है वो इनको बैठाया जा सकता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू। तो क्वेश्चन नंबर फोर्टी टू में पूछा जा रहा है एक दूसरे से, यहाँ पर मैथमेटिक्स का क्वेश्चन है तो यहाँ पर आप इसको रीड कर लीजिएगा, आंसर मैं बता देता हूँ। आंसर है इसमें ऑप्शन बी 25 मिनट जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर फोर्टी थ्री, एक बार एक सिक्का तीन बार उछाला जाता है, ठीक दो चित्त आने की प्रायिकता क्या है? तो फोर्टी थ्री में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी थ्री बाई एट यानी कि थ्री अपॉन एट इसमें राइट आंसर है। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर फोर्टी फोर, किसी परीक्षा में पच्चीस बहुविकल्पी प्रश्न है, प्रत्येक सही उत्तर के लिए चार अंक हैं और गलत उत्तर के लिए माइनस एक अंक है। यदि अभ्यर्थी चौहत्तर अंक प्राप्त करता है तो उसने कितने सही कितने प्रश्नों के उत्तर नहीं दिए? तो फोर्टी फोर में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन ए। ऑप्शन ए के अकॉर्डिंग यहाँ पर जो है वो चार प्रश्नों के उत्तर उसने नहीं दिए हैं। फिर यहाँ पर जो है वो आप इसको आंसर जो है वो नोट कर सकते हैं स्क्रीनशॉट लेके। क्वेश्चन नंबर फोर्टी फाइव, किसी व्यक्ति के पास दो रुपये और पाँच रुपये के कुल सौ सिक्के हैं, यदि सिक्कों का कुल मूल्य तीन सौ बीस है तो दो रुपये के सिक्कों की संख्या कितनी है? तो फोर्टी फाइव में जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन सी साठ। नेक्स्ट है question number forty six. Question number forty six है, कभी विद्युत चुम्बकीय, यहाँ पर जो है वो क्वेश्चन आप रीड कर सकते हैं। तो फोर्टी सिक्स में यहाँ पर हमारे पास जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन बी, युद्धपोतों से वायुयान का उड़ान भरना यानी कि लॉन्चिंग एयरक्राफ्ट फ्रॉम वॉरशिप्स। फिर है वो क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवन, यहाँ पर जो है आपको दो कथन दिए हुए हैं, इसमें से यहाँ पर आपको बताना है कि कौन सा सही है और कौन सा नहीं। तो ऑप्शन ए इसमें राइट आंसर है, केवल एक बार जो कथन है वो सही है।
क्वेश्चन नंबर 48, यहाँ पर जो है वो आपको मिसाइलों के नाम दिए हुए हैं, उसमें से यहाँ पर जो है वो क्रूज़ मिसाइलें कौन सी हैं इन तीनों में से, तो ये हमें बताना है। तो 48 में जो राइट आंसर होगा ये है ऑप्शन बी, केवल दूसरा यानी कि ब्रह्मोस जो है वो क्रूज़ मिसाइल है। क्वेश्चन नंबर 49, भारत की सुरक्षा के संदर्भ में यहाँ पर आपको जो है वो तीन हेलीकॉप्टरों के नाम दिए हुए हैं, इसमें से यहाँ पर जो है वो टरेट गन, रॉकेट सिस्टम और वायु से वायु मिसाइल कौन सी है। तो यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 49 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यानी कि केवल तीसरा यानी कि रुद्र जो है वो यहाँ पे हमारा राइट आंसर है। Question number 50, question number 50 में है, हाल ही में भारत ने निम्नलिखित में से किस देश को तटीय रडार प्रणाली दी? तो 50 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, मालदीव को जो है वो ये दी, दी थी। क्वेश्चन नंबर आगे है यहाँ पर जो है वो आपके इंग्लिश में है, तो आप इसको जो है वो हिंदी मीडियम के आंसर के अकॉर्डिंग नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 51, सिस्टर निवेदिता ने निम्नलिखित में से किस कलाकृति की प्रशंसा भारतीय कला की पहली महान कृति के रूप में की? तो 51 में हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन ए, अवनींद्र नाथ टैगोर कृत भारत माता। क्वेश्चन नंबर 52, किसके द्वारा ऑपरेशन संकल्प प्रारंभ और कार्यान्वित किया गया? तो 52 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन सी, भारतीय नौसेना इंडियन नेवी ने जो है वो ऑपरेशन संकल्प प्रारंभ किया। क्वेश्चन नंबर 53, जनजातीय जनगणना सॉरी जनजातीय कल्याण के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 53 में राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन सी, विशेष क्षेत्र विकास कार्यक्रम का उद्देश्य वन क्षेत्र उत्पादों का जनजातियों में समान रूप से वितरण करना। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 है, निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 54 में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, एकीकृत ग्रामीण विकास कार्यक्रम की पुनर्संरचना करने के बाद संपूर्ण ग्रामीण रोजगार योजना 2001 में प्रारंभ की गई थी। ये यहाँ पर जो है वो सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 55, फाइव, राक्षसी तंगड़ी युद्ध को सामान्यतः किस नाम से जाना जाता है? तो 55 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तालीकोट का युद्ध यानी कि battle of Talikota. Question number 51, 56, Afghanistan में अशोक के शिलालेखों को निम्नलिखित में से किस लिपि में लिखा गया है? तो क्वेश्चन नंबर 56 में राइट आंसर है ऑप्शन डी, ग्रीक अरामाइक जो है वो यहाँ पर उसमें इस लैंग्वेज में लिखा गया है, इस लिपि में लिखा गया है। फिर यहाँ पर जो है वो इंग्लिश के क्वेश्चन है, स्क्रीनशॉट यहाँ पर आप इसका ले सकते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, भारतीय उपमहाद्वीप में से में ईसा पूर्व 200 से 300 ईस्वी के बीच के दौरान ढाले गए सिक्कों के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 57 में राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी, नेगामा सिक्कों का अविद्यमान होना व्यापार गिल्डों की घटती शक्ति और घटते प्रभाव को दर्शाता है। फिर है क्वेश्चन नंबर 58, यहाँ पर जो है वो मिलान करना है सूची एक का सूची दो से, तो इसमें यहाँ पर जो है वो राइट आंसर हो जाएगा option C, sorry option B, यहाँ पर जो है वो राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि आ, आस्किनी जो है वो यहाँ पर, ये जो है वो यहाँ दृश्य द्योति, ये जो है वो यहाँ पर मिलेगा चोटांग। उसके बाद बी जो है वो यहाँ पर इसमें राइट आंसर है पहला, और सी में यहाँ पर आंसर है फोर, और डी में है तीसरा। तो इस तरीके से यहाँ पर जो है वो मिलेंगे, ये मतलब ये सूचियाँ इस तरीके से मिल जाएंगी। फिर आता है next question, question number six fifty nine, Bharat के शिक्षा क्षेत्र की समीक्षा के लिए भारत सरकार द्वारा कोठारी आयोग की नियुक्ति कब की गई थी? तो 59 में यहाँ पर राइट आंसर है हमारे पास 1964, यानी कि ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर हो जाएगा। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 60, कौन सा सही नहीं है इसमें से ये हमें बताना है। तो 60 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, कैलिफोर्निया धारा उष्ण महासागरीय धारा है, ये यहाँ पर सही नहीं है। The California current is a warm warm ocean current, ये सही नहीं है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 61, इसमें यहाँ पर जो है वो मानचित्रों के बारे में जो है वो तीन कथन दिए गए हैं, इनमें से यहाँ पर सही बताना है। तो यहाँ पर जो है वो हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, केवल पहला और दूसरा ऑप्शन, यानी कि पहला और दूसरा कथन इसमें सही है। नेक्स्ट है यहाँ पर इसका आंसर जो है वो आप नोट कर लें। क्वेश्चन नंबर 62, वृहद वृत्त ग्रेट सर्कल के बारे में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही नहीं है? तो 62 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन सी, वृहद वृत्त भूपृष्ठ पर अवस्थानों के बीच दीर्घतम यात्रा मार्गों को चिन्हित करते हैं। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 63, प्रसामान्य ज्योति दर नॉर्मल लैप्स रेट के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है? तो 63 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, तापमान भूमि तल पर उच्चतम होता है तथा ऊंचाई बढ़ने के साथ घटता है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 64, निम्नलिखित में से कौन सी ब्रह्मपुत्र नदी की सहायक नदी है? तो 64 में राइट आंसर है ऑप्शन डी, मानस नदी जो है वो सहायक नदी है। फिर आता है क्वेश्चन नंबर 65, उच्चतम न्यायालय में डीसी बाधवा बनाम बिहार राज्य का ऐतिहासिक मामला राज्यपाल की निम्नलिखित शक्तियों में से किससे संबंधित है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, अध्यादेशों को पुनः प्रख्यापित करना जो है, यानी कि टू री प्रोम्यूले प्रोम्यूलगेट ऑर्डिनेंसेज जो पावर है इससे रिलेटेड है ये। फिर है क्वेश्चन नंबर 66, ऑपरेशन फ्लड को सामान्यतः और किस नाम से जाना जाता है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी, श्वेत क्रांति, यानी कि द वाइट रेवोल्यूशन के नाम से जाना जाता है।
Question number sixty seven, stand up India scheme निम्नलिखित में से किस मुद्दे से संबंधित है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन सी, महिलाओं, अनुसूचित जाति और अनुसूचित जनजाति समुदायों के बीच उद्यमशीलता को बढ़ावा देना। नेक्स्ट यहाँ पर जो है वो इसके आंसर आप हिंदी के आंसर के अकॉर्डिंग जो है वो लिख सकते हैं, नोट कर सकते हैं। फिर आता है नेक्स्ट क्वेश्चन नंबर 68, निम्नलिखित में से कौन सी भारतीय संघवाद की विशेषता नहीं है? तो 68 का जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी, भारतीय संघवाद शक्तियों के पृथक्करण के सिद्धांत पर आधारित है। ये यहाँ पर जो है वो सही नहीं है, ये विशेषता सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 69 में यहाँ पर दो कथन दिए हैं, इसमें से हमें सही बताना है। तो 69 में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा बोथ, यानी कि पहला और दूसरा दोनों ही यहाँ पर जो है वो सही है। फिर आता है question number sixty seventy, question number seventy है, एक यहाँ पर जो है वो दो कथन दिए गए हैं, एक भारत श्रेष्ठ भारत के अकॉर्डिंग दो कथन हैं, तो इसमें से कौन सा सही है ये हमें बताना है। तो सेवेंटी में जो हमारे पास राइट आंसर है ये है ऑप्शन बी, केवल दूसरा कथन इसमें सही है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर सेवेंटी वन, इसमें यहाँ पर तीन कथन दिए गए हैं, इसमें से कौन सा सही है बताना है। तो सेवेंटी वन में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है। आगे बढ़ते हैं, इसमें जो है वो इंग्लिश में आपको दिया हुआ है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72, निम्नलिखित में से किस एयरोस्पेस कंपनी ने पुनः प्रयोज्य रॉकेट फाल्कन 9 को अभिकल्पित डिजाइन और निर्मित किया? तो 72 में जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी, स्पेस एक्स ने जो है वो ये किया है। फिर आता है नेक्स्ट यहाँ पर क्वेश्चन नंबर 73, नाभिकीय क्षमता युक्त अतिध्वनिक missile K H four seven M two Kinzhal निम्नलिखित में से किस देश की है? तो 73 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, रूस की है। क्वेश्चन नंबर 74, मारियोपोल शहर किसका उल्लेख प्रायः समाचारों में रूस यूक्रेन संघर्ष के संदर्भ में किया जाता है, किसके तट पर है? तो 74 में यहाँ पर जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी, आजोव सागर, यानी कि सी ऑफ आजोव जो है वो यहाँ पर इसके रिलेटेड है। 75 है, हाल ही में निम्नलिखित में से किस देश के साथ भारत ने व्यापक आर्थिक भागीदारी करार पर हस्ताक्षर किया है? तो 75 में जो राइट आंसर हो जाएगा ये है ऑप्शन सी, 75 जो है इसमें यहाँ पर ऑप्शन डी राइट आंसर है, संयुक्त अरब अमीरात जो है वो इसमें राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन नंबर 76, निम्नलिखित में से कौन सा भारत में सबसे पुराना केंद्रीय अर्धसैनिक बल है? तो इसमें right answer option C, Assam rifle जो है वो सबसे पुराना केंद्रीय अर्धसैनिक बल है। क्वेश्चन नंबर 77, यहाँ पर जो है वो दो कथन दिए हैं एजेंसी हाउसेस के बारे में, तो इसमें से यहाँ पर जो है वो बताना है कि कौन सा सही है और कौन सा गलत है। तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है, केवल पहला जो है वो सही है जबकि दूसरा गलत है।
क्वेश्चन नंबर 78, तोलकाप्पियम के बारे में निम्नलिखित में से यहाँ पर जब कौन सा कथन सही नहीं है? तो 78 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी, यह पाणिनि द्वारा रची गई थी, ये यहाँ पर जो है वो सही नहीं है। आगे है यहाँ पर जो है वो इसके आंसर आप नोट कर सकते हैं इंग्लिश के अकॉर्डिंग, हिंदी में यहाँ पर आंसर आपको बता चुका हूँ, उसके अकॉर्डिंग जो है वो इंग्लिश में आप इसको नोट कर सकते हैं। आगे यहाँ पर जो है वो हम देखते हैं क्वेश्चन, क्वेश्चन नंबर 79, भारत में देसी राज्यों के बारे में निम्नलिखित में से कथनों में से कौन सा सही नहीं है? तो 79 में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन डी, त्रावणकोर राज्य अंततः जनमत संग्रह के माध्यम से भारत में शामिल हुआ। क्वेश्चन नंबर 80, निम्नलिखित पुस्तकों में से कौन सी हर्षवर्धन द्वारा रचित रची गई थी? तो क्वेश्चन नंबर 80 में यहाँ पर राइट आंसर है option C Ratnavali. Question number 81, the king of dance किसका चित्रण है? तो 81 में राइट आंसर हो जाएगा, 81 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन डी चोलों का कांस्य नटराज। तो नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 82, आना सागर झील किस राज्य में स्थित है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन सी राजस्थान में। Question number 83, question number 83 है यहाँ पर, प्रत्येक वर्ष निम्नलिखित में से किस तारीख को विश्व आर्द्र भूमि दिवस वर्ल्ड वेटलैंड डे मनाया जाता है? 83 में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन डी 2 फरवरी को। क्वेश्चन नंबर 84, फरक्का में गंगा जल को निम्नलिखित में से किस देश के साथ साझा किया जा रहा है? तो 84 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है option C Bangladesh. Question number 85, निम्नलिखित में से कौन सा दक्षिण दक्कन के पठार का भाग है? तो 85 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी कार्बी आंगलोंग पहाड़ियाँ जो है वो यहाँ पे दक्कन प्लेट्यू का जो है वो भाग है। क्वेश्चन नंबर 86, निम्नलिखित में से किस राज्य में 50% से अधिक क्षेत्र कृषि झूम कृषि के अंतर्गत शामिल है? तो 86 में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन डी मिजोरम। आगे हैं यहाँ पर आप इसको जो है वो स्क्रीनशॉट ले सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 87, निम्नलिखित में से किस संघ राज्य क्षेत्र की मुख्य भाषा दिवेही यानी कि धिवेही है? तो 87 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है option C Lakshadweep. Question number 88, Bharat में विधि यानी कि यहाँ पर कॉन्स्टिट्यूशन के अकॉर्डिंग यहाँ पर 4 पॉइंट दिए हुए हैं, इसमें से बताना है कि कौन सा सही है। तो 88 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी 1 2 3 4, यहाँ पर चारों पॉइंट यहाँ पे बिल्कुल सही हैं। क्वेश्चन नंबर 89, निम्नलिखित में से यहाँ पर मतलब यहाँ पर आपको जो है वो मंत्रिमंडल सचिवालय के अकॉर्डिंग दो कथन दिए हैं, इसमें से बताना है कि कौन सा सही है। तो 89 में यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, यानी कि दोनों ही सही हैं, पहला और दूसरा। क्वेश्चन नंबर 90, क्वेश्चन नंबर 90 है यहाँ पर जो है वो सार्वजनिक उपक्रम समिति के बारे में दो कथन दिए हैं, इसमें से कौन सा सही है ये बताना है। तो ऑप्शन बी इसमें राइट आंसर हो जाएगा, केवल दूसरा यहाँ पर कथन सही है। क्वेश्चन नंबर 91, कौन सा कथन सही नहीं है इन चारों में से? तो 91 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन सी, पूरी मंत्रिपरिषद के विरुद्ध निंदा प्रस्ताव नहीं लाया जा सकता, ये कथन जो है वो सही नहीं है। उसके बाद यहाँ पर इंग्लिश वाले आप जो है वो नोट कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 92, अटल नवीनीकरण और शहरी परिवर्तन मिशन AMRUT के अंतर्गत निम्नलिखित में से कौन सा महत्व वाला क्षेत्र नहीं है? तो 92 में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन सी, मोटरीकृत शहरी परिवहन और क्षमता निर, क्षमता निर्माण जो है वो यहाँ पे पॉइंट ये सही नहीं है। क्वेश्चन नंबर 93 है, आजकल अप्रतिमोच्य नॉन फंजिबल टोकनों की चर्चा किसके संदर्भ में की जाती है? तो 93 में यहाँ पे राइट आंसर जो है ये हो जाएगा ऑप्शन ए, किसी ब्लॉकचेन पर डिजिटल आस्तियाँ यानी कि एसेट, ये यहाँ पर जो है वो इसके संदर्भ में नॉन फंजिबल टोकनों की चर्चा है। क्वेश्चन नंबर 94, कभी कभी समाचारों में उल्लिखित शब्द सैजिटेरियस ए निम्नलिखित में से किससे संबंधित है? तो 94 में राइट आंसर है ऑप्शन ए, हमारी आकाशगंगा में विद्यमान अति विशाल ब्लैक होल, इसके संबंध में ये जो सैजिटेरियस ए वर्ड यूज़ होता है। क्वेश्चन नंबर 95 है, इसमें यहाँ पर जो है वो आपको कथन दो दिए हुए हैं भारतीय कंप्यूटर आपातकालीन प्रतिक्रिया दल के बारे में, CERT इन के बारे में। तो इसमें यहाँ पर जो है वो बताना है कि इन दोनों में से कौन सा कथन सही है। तो यहाँ पर 95 में राइट आंसर हो जाएगा हमारा ऑप्शन बी, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 96, जनसंचार माध्यमों में प्रायः चर्चा में आने वाले सामान्य किंतु विभेदित उत्तरदायित्व और संबंधित सामर्थ्य का सिद्धांत किससे संबंधित है? तो 96 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये है option C, green house gas उत्सर्जन में कमी लाना। क्वेश्चन नंबर 97, भारतीय अर्थव्यवस्था के संदर्भ में समाचारों में बार बार उल्लेख होने वाला शब्द बैड बैंक किससे संबंधित है? 97 में राइट आंसर है ऑप्शन ए, आस्ती पुनर्निर्माण company and asset reconstruction company जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। यहाँ पर है इंग्लिश में, फिर उसके बाद इसके बाद इसमें यहाँ पर आप जो है वो हिंदी मीडियम के अकॉर्डिंग जो आंसर है उसके हिसाब से नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 98, 19वीं शताब्दी में भारत में भारत में निम्नलिखित में से कौन सी चित्रकला की विशेषता नहीं थी? तो 98 में यहाँ पर हमारे पास जो राइट आंसर है ये है ऑप्शन डी, अभिजात्य कला और लोकप्रिय कला के बीच का विभेद व्यापक हुआ। क्वेश्चन नंबर 99, पूर्व अभिमुखी दृष्टिकारी नीति लुक एक्ट ईस्ट पॉलिसी के भाग के रूप में भारत के उत्तर पूर्व राज्यों की निम्नलिखित राजधानियों में से किसको रेल मार्ग के द्वारा बांग्लादेश से जोड़ने का प्रस्ताव है? तो 99 में हमारे पास जो राइट आंसर है ये हो जाएगा ऑप्शन ए, अगरतला जो है वो यहाँ पर इसमें राइट आंसर होगा। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर हंड्रेड, इसमें है जिला न्यायाधीशों की नियुक्ति के संबंध में निम्नलिखित में से कौन सा सही है? तो हंड्रेड में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, उनकी नियुक्ति संबंधित राज्य के उच्च न्यायालय के परामर्श से राज्यपाल द्वारा की जाती है। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 101, भारत की निम्नलिखित ऐतिहासिक घटनाओं के ऊपर जो है वो दो कथन दिए हुए हैं, इसमें यहाँ पर राइट आंसर बताना है। तो 101 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 102, वर्ष और ऐतिहासिक घटनाओं के निम्नलिखित युग्मों में से कौन सा सही सुमेलित है? तो इसमें यहाँ पर 102 में जो राइट आंसर हो जाएगा ये है हमारे पास ऑप्शन ए, 1878 का यहाँ पर जो है वो दूसरा आंग्ल अफगान युद्ध जो है वो इसमें सही सुमेलित है। क्वेश्चन नंबर 103, निम्नलिखित में से भारतीय राज्यों का कौन सा समूह भूबद्ध लैंड लॉक्ड है और उनकी कोई अंतर्राष्ट्रीय सीमा नहीं है? तो क्वेश्चन नंबर 103 का यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी, छत्तीसगढ़, हरियाणा, झारखंड, मध्य प्रदेश और तेलंगाना। ये मतलब बिल्कुल लैंड लॉक्ड हैं, ये यहाँ पर किसी भी देश के साथ अपनी सीमा को साझा नहीं करते। आगे यहाँ पर जो है वो आप इस हिंदी मीडियम के अकॉर्डिंग आंसर इसके नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 104, ये यहाँ पर जो है वो फोर पॉइंट आपको दिए हुए हैं। यहाँ पर जो है वो दर्रों को पश्चिम से पूर्व दिशा के क्रम में लगाना है, यहाँ पर फोर पॉइंट वो दिए हैं। तो इसमें यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए एक दो तीन चार, यानी कि ये एकदम सही अरेंजमेंट पहले से ही हो रखा है। नेक्स्ट आता है क्वेश्चन नंबर 105, यहाँ पर आपको जो है वो तीन पॉइंट दिए हुए हैं, इसमें से सही कौन सा है बताना है। तो इसमें यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर है ऑप्शन बी, दूसरा और तीसरा इसमें सही है। फिर है 106, इसमें यहाँ पर जो है वो सूची एक को सूची दो से मिलाना है। उसमें यहाँ पर 106 में राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन बी, तीसरा, चौथा, दूसरा और पहला, इस तरीके से यहाँ पर जो है वो हम इसको मिला सकते हैं। नेक्स्ट आता है 107, कोई गैर बैंकिंग वित्तीय कंपनी क्या नहीं कर सकती है? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, यानी कि 107 में राइट आंसर होगा हमारे पास ऑप्शन डी, ये यहाँ पर जो है वो जनता से मांग जमाएँ यानी कि डिमांड डिपॉजिट लेना और चेक जारी करना, ये यहाँ पर मांग नहीं कर सकती। इसमें यहाँ पर जो है वो इंग्लिश के यहाँ पर क्वेश्चन दिए हुए हैं जिसको आप इंग्लिश हिंदी के अकॉर्डिंग आंसर नोट कर सकते हैं, जैसे कि यहाँ पर आप देख पा रहे हैं। उसके बाद है क्वेश्चन नंबर 108, स्वर्ण सिंह समिति ने भारत के संविधान में निम्नलिखित उपबंधों में से किस उपबंध यानी कि किस उपबंध को अंतःस्थापित करने की सिफारिश की? तो 108 में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी, मूल कर्तव्य यानी कि फंडामेंटल ड्यूटीज़ को जो है वो यहाँ पे अंतःस्थापित करने की सिफारिश की। 109 है विनिवेश से प्राप्त राशि को निम्नलिखित में से किस रूप में शामिल किया जाता है? तो 109 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, पूंजीगत प्राप्तियाँ, इसमें राइट आंसर होगा।
नेक्स्ट है question number one zero one hundred ten, G S T क्या है? तो question number one zero one hundred ten का राइट आंसर है ऑप्शन ए, गंतव्य आधारित उपभोग कर यानी कि डेस्टिनेशन बेस्ड कंजप्शन टैक्स, ये इसमें यहाँ पर राइट आंसर है। फिर आता है one hundred eleven, question number one hundred eleven, इसमें यहाँ पर जो है वो इसका राइट आंसर हो जाएगा। क्वेश्चन आप रीड कर सकते हैं, तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी, वी शेप जो है वो इसमें राइट आंसर होगा। Question number one hundred twelve, question इसमें यहाँ पर आप रीड कर सकते हैं, इसमें राइट आंसर हो जाएगा 112 का ऑप्शन सी फास्ट रनर इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 113, इनमें से किस संगीत, किसे संगीत की ध्रुपद शैली के प्रवर्तन और उसे लोकप्रिय बनाने का श्रेय दिया जाता है या श्रेय जाता है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए ग्वालियर के राजा मान सिंह तोमर को। 114 क्वेश्चन है, इनमें से कौन विभाजन के बारे में प्रसिद्ध आख्यायन the other side of silence का लेखक है? तो इसमें राइट आंसर हो जाएगा, मतलब क्वेश्चन नंबर 114 का राइट आंसर होगा ऑप्शन we Urvashi Butalia जो है वो राइट आंसर है। फिर आता है यहाँ पर नेक्स्ट पार्ट इंग्लिश का, जिसमें यहाँ पर आप आंसर जो है वो नोट कर सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 115, बम्बई के लिए रेलवे संपर्क चालू हो जाने के उपरांत निम्नलिखित गंगा तटवर्ती शहरों में से किसका महत्व कम हो गया? तो इसमें 115 में राइट आंसर है option C Mirzapur. Question number 116, Akhil Bharatiya जनगणना का प्रथम प्रयास कब किया गया? तो 116 में यहाँ पर राइट आंसर है ऑप्शन बी 1872 में। तो फिर है क्वेश्चन नंबर 117, भारत में समुद्री पतनों के संबंध में निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर तीन कथन दिए हुए हैं, बताना है कि कौन सा सही है। तो ऑप्शन डी इसमें राइट आंसर है, दूसरा और तीसरा यहाँ पर जो है वो सही आंसर है। क्वेश्चन नंबर 118, इसमें यहाँ पर जो है वो सूचियाँ दी हैं, इसमें मिलाना है पहली सूची को दूसरी से। तो यहाँ पर जो है वो 118 में राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन ए, ये यहाँ पर जो है वो इसका राइट आंसर होगा। 119 क्वेश्चन नंबर, विशेष प्रकार की मृदा प्रवाह वाली भू आकृतिक प्रक्रिया मृदा सर्पण कहाँ देखी जाती है? तो 119 में राइट आंसर हो जाएगा हमारे पास ऑप्शन सी स्थायी तुषार भूमि क्षेत्र यानी कि परमा फ्रॉस्ट रीजन्स जो है वो इसमें राइट आंसर होगा। क्वेश्चन नंबर 120 आगे है, जिसमें जैसे पहले यहाँ पर आप इसको जो है वो नोट कर सकते हैं, देख सकते हैं। नेक्स्ट है क्वेश्चन नंबर 120, निम्नलिखित में से कौन सी भूवैज्ञानिक कालाविधि मार्सुपिली मार्सुपियलों के प्रथम प्रादुर्भाव से संबंध है? नेक्स्ट इसमें यहाँ पर जो है वो 120 में राइट आंसर है ऑप्शन ए निम्न क्रिटेशियस यानी कि लोअर क्रिटेशियस जो है वो इसमें राइट आंसर है।
क्वेश्चन नंबर 121, सीमा सड़क संगठन बी आर ओ के बारे में यहाँ पर जो है वो कथन दिए हैं दो, इसमें से कौन सा सही है बताना है। तो ऑप्शन सी इसमें राइट आंसर है, यानी कि दूसरा, पहला और दूसरा जो है वो दोनों ही यहाँ पे सही आंसर हैं, यानी कि सही कथन है। क्वेश्चन नंबर 122 यहाँ पर दिया हुआ है, निम्नलिखित में से कौन सा देश उत्तरी अटलांटिक संधि संगठन नाटो का सदस्य नहीं है? तो 122 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन सी, बेलारूस जो है वो यहाँ पर नाटो का सदस्य नहीं है। क्वेश्चन नंबर 123, इसमें यहाँ पर दो कथन दिए हुए हैं, कौन सा सही है बताना है। तो 123 में यहाँ पर हमारे पास राइट आंसर हो जाएगा ऑप्शन बी, केवल दूसरा कथन यहाँ पे सही है। क्वेश्चन नंबर 124, राष्ट्रीय मानव अधिकार आयोग के अध्यक्ष और सदस्यों की पदावधि कितनी है? तो इसमें राइट आंसर है ऑप्शन बी, 3 वर्ष और या 70 वर्ष की आयु तक जो है वो यहाँ पर इनकी पदावधि होती है। लास्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 125, निम्नलिखित राष्ट्रों के समूह में से कौन सा बिम्स्टेक पहल के सदस्य हैं? तो इसमें यहाँ पर राइट आंसर है option B, Bangladesh, Bhutan, Nepal, Bharat, Sri Lanka, Thailand और म्यांमार जो है वो इसमें राइट आंसर है। तो इस तरीके से यहाँ पर C A P F A C के यहाँ पर जो है वन ट्वेंटी फाइव क्वेश्चन पूछे जाते हैं। उम्मीद करता हूँ ये आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रहेगा। आपने वीडियो को पूरा ज़रूर देखा होगा और आप इसी तरह से और भी एग्जाम्स के वीडियो देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा। Thank you.